कश्यप ने एक बार फिर Congress पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जिन लोगों की मंशा नहीं थी कि अयोध्या में Ram Mandir का निर्माण हो, जिन्होंने राम के अस्तित्व पर सवाल उठाए, वो प्राण प्रतिष्ठा पर सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी भगवान राम को लेकर के राजनीति नहीं की। भगवान राम हमारे आस्था के केंद्र हैं और हमारे ही क्यों, पूरे देश की आस्था के केंद्र हैं। सबकी मंशा है कि भगवान राम का मंदिर बनना चाहिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, कुछ पार्टियां ऐसी हैं जिन्होंने भगवान राम के अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा किया और आज यदि भगवान राम का मंदिर का निर्माण होता है 500 वर्षों के बाद, तो तकलीफ उन्हीं को होगी जो भगवान राम के अस्तित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रहे हैं। और लेकिन उसके बावजूद भी हमारा उनसे आग्रह है, वो खुले मन से आए। भगवान राम सबके हैं, किसी पार्टी विशेष के नहीं है, ना bjp, ना Congress, ना कम्युनिस्ट, ना किसी पार्टी के। सभी पार्टी के लोग भगवान राम के शरण में आए। भगवान राम सबको अपना आशीर्वाद दे।
Congress संचार प्रमुख सुशील आनंद शुक्ला ने chhattisgarh की bjp सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कैबिनेट की छह बैठकें हो चुकी हैं, लेकिन चुनाव के दौरान किए गए कई वादों पर अभी तक फैसला नहीं हुआ। महतारी वंदन नहीं लागू किया गया, इकतीस सौ पर धान खरीदी पर खामोश है।
बात दिखती है। छह कैबिनेट की बैठक हो चुकी है एक महीने में, लेकिन एक भी ऐसा निर्णय नहीं हुआ जो इनकी योजनाओं को पूरा करता हुआ दिखे, जो सरकार के विजन को दिखाए। अब देखिए, धान खरीदी अपने अंतिम चरण में है। जो इनकी पहली गारंटी थी मोदी की गारंटी में कि इकतीस सौ में धान खरीदी करेंगे, एक साथ भुगतान करेंगे, कैबिनेट की बैठक में कोई फैसला नहीं हुआ। महतारी वंदन के बारे में कैबिनेट की बैठक में कोई फैसला नहीं हुआ। पाँच सौ में गरीबों को सिलेंडर देने के बारे में कैबिनेट की बैठक में कोई फैसला नहीं होता है। बिजली बिल आधा आगे जारी रखने के बारे में कैबिनेट की बैठक में कोई फैसला नहीं होता है।
bjp की राज्यसभा सांसद सरोज पांडे ने राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर तंज कसा। उन्होंने यात्रा के chhattisgarh के होकर गुजरने पर कहा कि राहुल गांधी जहां-जहां जाते हैं बंटा धार करके आते हैं। विधानसभा चुनाव से पहले राहुल गांधी कई बार chhattisgarh आए और उनके मुख्यमंत्री चले गए। साथ ही उन्होंने अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर ऐतिहासिक पल बताया। इस मुद्दे को लेकर Congress पर निशाना भी साधा। सरोज पांडे ने कहा कि धर्म पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
22 जनवरी को अयोध्या में श्री Ram Mandir का उद्घाटन होने जा रहा है। सब लोग बिजी हैं और सबको तैयारियों में जुटे हुए हैं। हमारे साथ में राज्यसभा सांसद सरोज पांडे हैं, उनसे बात करेंगे। मैडम, कितना खास होगा ये दिन और ये कितना खास ये रहने वाला है देश के लिए?
पूरे भारतवर्ष के लिए ये बहुत खास दिन है और मुझे लगता है कि शायद हम सब बहुत सौभाग्यशाली हैं कि हमें ये दिन देखने का अवसर मिल रहा है। हमारे प्रधानमंत्री जी ने हम सभी को ये दिन देखने का अवसर दिया। भारत में दो बार दीपावली मनेगी, इस बात का अवसर प्रधानमंत्री जी ने दिया। और हम हमेशा इस बात का नारा लगाते थे कि रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, लेकिन मंदिर कब बनेगा ऐसा कभी सोचा नहीं था। मंदिर बन रहा है और अब मंदिर पूर्णता पर है और वहाँ पर रामलला विराजमान होने जा रहे हैं। ये देखने का सौभाग्य मैं मानती हूँ कि प्रधानमंत्री जी ने पूरे भारतवर्ष को दिया है और इसलिए प्रभु श्री राम के चरणों में हम श्रद्धा सुमन हमेशा अर्पित करते ही हैं, लेकिन प्रधानमंत्री जी को भी साधुवाद देते हैं कि उन्होंने हर भारतवासी की भावना का सम्मान किया है।
इस बार फिर से मोदी सरकार स्लोगन के साथ bjp मिशन 2024 की तैयारी में जुट गई है। आगामी लोकसभा चुनाव में यही स्लोगन चारों ओर दिखाई और सुनाई देगा। सभी सांसद अपने अपने क्षेत्रों में स्लोगन के साथ लोकसभा चुनाव का आगाज कर रहे हैं। उसी के तहत दुर्ग में राज्यसभा सांसद सरोज पांडे ने इस स्लोगन को दीवार पर उकेर कर अभियान की शुरुआत की। सरोज पांडे के इस अभियान की शुरुआत के मौके पर बड़ी संख्या में bjp कार्यकर्ता मौजूद रहे। तो वहीं रायपुर में बदमाशों का निकाला जुलूस, मुंडन करवाकर शहर में निकाला जुलूस, घर में घुसकर रॉड से किया था हमला। पुलिस ने चार आरोपियों का जुलूस निकाला। गंज पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की। एजाज खान, राजा, संदीप, धुरवा का जुलूस निकाला गया। तो ये जो चार बदमाशों को आप टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इन्होंने घर में घुसकर रॉड से हमला किया था, जिन्हें पुलिस ने पकड़ा और मुंडन कराकर इनका सड़कों पर जुलूस निकाला गया। रायपुर में अपराध को रोकने पुलिस अब अपराधियों पर पैनी नजर रख रही है। जेल से छूटने के बाद आरोपी किसी तरह के अपराध ना कर सके, इसके लिए पुलिस एक विशेष अभियान चला रही है। जेल से छूटने के बाद हत्या, लूट, नशीले पदार्थ की तस्करी करने वाले आरोपियों की पुलिस थाने में परेड कराएगी। आरोपी क्या कर रहे हैं, कौन से व्यवसाय में लिप्त हैं, इसकी जानकारी भी पुलिस रखेगी ताकि अपराध को रोका जा सके।
कुछ हाल फिलहाल के कुछ अपराधों में देखा गया कि जोल जेल से जो सजायाफ्ता आरोपी हैं, जो छूट के आते हैं, वो फिर से किसी ने अन्य अपराध में शामिल हो रहे हैं। तो इसको देखते हुए जो है प्रिवेंटिव मेजर्स के तौर पर जो गंभीर अपराध के आरोपी हैं, 302, 307 के आरोपी हैं या जो एनडीपीएस से छूट के आए लोग हैं, इनको जो है सतत मॉनिटरिंग रखा जा रहा है और इनको थाने में बुला करके इनके जो है वर्तमान की आजीविका के संबंध में जानकारी ली जा रही है और इन्हें सख्त हिदायत दिया जा रहा है कि किसी भी प्रकार के अपराध में संलिप्त रहते हैं तो इनके विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जाएगी।